तो कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं? हालचाल सब बढ़िया? ओके, EXADEMY रीडिफाइनिंग EDUCATION आज का टॉपिक है, अरे तो गजब हो गया न्यूटन भैया, और क्या क्या करोगे, हर जगह जाओगे। Professor Newton has lots of contributions. Newton sir अगर ना होते ना तो सीरियसली I mean मतलब आ, कुछ ना हो सकता, ठीक है, बट पढ़ना तो पड़ेगा। एंड यूपीएससी वालों का फेवरेट है, सो फेवरेट है बता दिया, ये वाला लेक्चर फेवरेट है, इसमें <laughs> कोई भी एक्सेप्शन आप नहीं कर सकते, इसको आपको पढ़ना ही पड़ेगा, Newton Raphson मेथड। सबसे पहले हम आपको फील दिखा देते हैं, देखिए कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में आ, कितने क्वेश्चंस हैं और क्या-क्या पूछे गए हैं। पहला क्वेश्चन पढ़ो, apply Newton Raphson method to find the real root of transcendental equation. बेटा की जाने की है, क्या है ये, हम आपको बताए हैं, बता चुके हैं हम आपको अलजेब्राइक और ट्रांसीडेंटल में डिफरेंस। कमेंट करेंगे आप कि what is transcendental equation. अगर मेरे लेक्चर से समझ में आया हो तो अच्छी बात है, नहीं आया तो गूगल बाबा से आप पूछिए और बता दीजिए कि ट्रांसीडेंटल इक्वेशन क्या है। और इक्वेशन है आपके पास x log, uh, x to the base 10 is equal to 1.2, correct up to 4 decimal places. Latest question है, पिछले साल का ही है, 2019 का लेटेस्ट क्वेश्चन है, 2019 का। अगला क्वेश्चन देखो, write an algorithm in the form of a flow chart for Newton Raphson method and describe the cases of failure of this method. देखो थियोरेटिकल क्वेश्चन पूछ दिया इसमें, तो ऐसा भी क्वेश्चन आता है। तो एल्गोरिदम आपको पता होना चाहिए कि ये एल्गोरिदम क्या है। जैसे बाइसेक्शन का एल्गोरिदम क्या बताए थे, एक लाइन को बीच बीच से काट काट के। रेगुलर फाल्सी में पॉइंट था, फंक्शन को लाइन इंक्लाइंड करके काट काट के जाता था। Newton Raphson में क्या होता है देखो, और इसमें क्या बोलते हैं ना, फ्लो चार्ट के टर्म्स में आपको लिखना ही है, तो आप फ्लो चार्ट जाना सीखोगे, अगर नहीं सीखे हो तो। और ये कब कब फेल करेगा ये वाला मेथड, वो भी पूछ दिया है, 2018 में पूछा है। अगला देखो, apply Newton's Raphson method to determine a root of the equation cos x minus x e to the power of x is equal to 0, correct up to 4 decimal places. यही वाला क्वेश्चंस आपको कौन से मेथड से करने के लिए बोला गया था, आपको बोला गया था रेगुलर फाल्सी से उसको सॉल्व करना, तो उससे सॉल्व करो, ठीक, ट्राई करके देखो कितना आंसर आता है, ओके, और मैच करो कि इस वाले मेथड से कितना आंसर आता है। जबरदस्त तरीका का क्या मिलेगा, कंक्लूजन मिलेगा और एक इंपॉर्टेंट सीख मिलेगी जीवन की कि कौन सा मेथड ज्यादा एक्यूरेट है।
2013 में पूछा कि develop an algorithm for Newton Raphson. देखो फिर से एल्गोरिदम पूछ रहा है, अरे बार बार पूछता है ये एल्गोरिदम। तो वो जो प्रोग्रामिंग का क्लास है ना मुन्ने मुन्नी, अच्छे से सीखना उसको, एल्गोरिदम कैसे लिखते हैं, फ्लो चार्ट कैसे बनाते हैं, जनरली वही, क्योंकि सॉल्व करने का तो कोई भी सॉल्व कर देगा, लेकिन एल्गोरिदम जानना आपको जरूरी है। So develop an algorithm for Newton Raphson method to solve f of x is equal to 0 starting with the initial iterative x naught, n be the number of iterations allowed, epsilon be the prescribed relative error and delta be the prescribed lower bound of f dash x. ठीक है, थोड़ा सा टफ लग रहा होगा क्वेश्चन, बट डोंट वरी, हम लोग तो सीखेंगे ये सारी चीजें, कोई दिक्कत नहीं है। PYQs को सॉल्व करना सीखेंगे। So there is basically two types of questions. आपको दो तरह के क्वेश्चंस देखने के मिलेंगे। पहला तो आप देख लिया कि वो एल्गोरिदम बेस्ड होगा, और दूसरा क्वेश्चन पूछा जाता है वो एरर बेस्ड होता है। एक एल्गोरिदम बेस्ड होता है और दूसरा एरर के बेसिस पे क्वेश्चंस आते हैं। So let us understand the process. So process आप समझिए कि कहना क्या है कि मान लेते हैं कोई भी एक ब्लू कलर का कोई फंक्शन है और ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे कहीं ना कहीं कुछ कटर कर रहा होगा। तो अगर हम आपको बोले कि बताइए कि इस फंक्शन का रूट क्या है, सॉरी इस इक्वेशन का रूट क्या है, आप इक्वेशन और फंक्शन में तो आप कंफ्यूजन तो नहीं होना चाहिए। जैसे हम लिखे एफ ऑफ एक्स, तो क्या ये इक्वेशन है या फंक्शन है? ये फंक्शन है। अब इसी फंक्शन को हम इक्वल टू जीरो पुट कर देंगे, तब ये बन गया है इक्वेशन। तो जो रूट निकलेगा वो किसका निकलेगा? मान लेते हैं ये जो फंक्शन है ना, ये फंक्शन कोई एफ ऑफ एक्स है, तो ये वाला function f of x is equal to zero कहने का मतलब समझिए, इसका संदर्भ क्या है। कवि इस माध्यम से कहना चाहते हैं कि फंक्शन की जो वैल्यू जीरो कब आएगी? जीरो तब आएगी जब आपका x का वैल्यू कुछ होगा। तो x का क्या ऐसा वैल्यू होगा जिसके कारण से फंक्शन आपका जीरो हो जा रहा है। आप ये देखो, ये आपका क्या है, ये है x axis, ये क्या है, ये है आपका y axis, है कि नहीं? तो ये आपका x axis रहा, ये रहा आपका y axis. तो क्या बताए थे, रूट किसको बोला जाता है? रूट मतलब x की ऐसी वैल्यू जहां पे फंक्शन उसको कट कर रहा होगा। तो x का वैल्यू सपोज मान लेते हैं 1.5, इसी पे फंक्शन कट कर रहा है, तो जाहिर सी बात है इसका रूट क्या हो गया, 1.5 हो गया। ठीक है, इतना तो आप जानते हो।
चलिए, so draw tangent at a point. तो मैंने क्या किया, ठीक है चलो एक पॉइंट पे मैंने एक टेंजेंट बनाया। इसका एल्गोरिथम समझो, फिर से हम बता दे रहे हैं। बाइसेक्शन जो है उसमें एक हॉरिजॉन्टल लाइन हुआ करता था इंटरवल का, उसी को हम लोग बाइसेक्ट करते थे। ये लाइन इसको बाइसेक्ट किया, फिर इधर इसको बाइसेक्ट, इसको इधर या इसको इधर, इस तरह से बाइसेक्ट करते थे। रेगुलर फाल्सी में क्या करते थे, फंक्शन के पॉइंट्स को कनेक्ट करके एक स्ट्रेट लाइन बनाते थे, वहाँ से फिर से फंक्शन की वैल्यू निकालते थे, फिर से स्ट्रेट लाइन, फिर से फंक्शन, फिर से स्ट्रेट लाइन, ऐसे जाता था। ये कौन सा मेथड है, ये Newton Raphson मेथड है। यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, इस वाले मेथड में टेंजेंट बनाते हैं, ठीक है ना। तो टेंजेंट ड्रॉ किया यहाँ पे। अब देखो, make y is equal to zero in the equation of the tangent to get this x। क्या किया, जो फंक्शन है इससे आप टेंजेंट ड्रॉ करिए। टेंजेंट जैसे ही आप ड्रॉ करेंगे तो उसका एक इक्वेशन मिलेगा, उसी इक्वेशन में जब आप y को जीरो पुट करेंगे तब ये इस पॉइंट को पहुंचेंगे आप, ठीक है। ये पॉइंट पहुँचने के बाद अब आप क्या करेंगे, इस पे फंक्शन की वैल्यू निकालेंगे। अब फिर इस पॉइंट से फिर आप टेंजेंट बनाएँगे और जो टेंजेंट का इक्वेशन है उसमें y equal to zero put करके x का पॉइंट का ये वाला वैल्यू निकालेंगे। फिर से आप ऐसे जाएँगे, फिर से टेंजेंट बनाएँगे। क्या हुआ, मजा आया कि नहीं? यहाँ पे कितना फास्ट अप्रोच किया है, तुम देखो डायग्राम एनिमेशन से देखो कि कितना क्विकली ये रूट को अप्रोच कर गया है। फिर से देखो, मुझे नहीं पता था रूट क्या है, मेरा टारगेट ये है, ये है मुझे अचीव करना। हम कहां अंधे, अन, मतलब क्या बोलते हैं, अंधेरे में तीर मार रहे थे, मैंने मार दिया एक तीर और मुझे रूट मिला है ये। अब देखो आंसर 1.5 है, लेकिन पहले इटरेशन में हमको 1 मिला है, तो कितना गैप है, इतना तो गैप है, डिस्टेंस है। तो क्या ये सही आंसर है? नहीं है। लेकिन फिर क्या किया मैंने, फिर इस पॉइंट से आप फंक्शन पे आप जा रहे हो और इसी फंक्शन से फिर से आप टेंजेंट मार रहे हो। तो डायरेक्ट पहले आपने ये गेस किया था और डायरेक्ट कहां जंप मार दिए, डायरेक्ट एकदम इधर जंप मार दी। यहां पे कितना क्लोज पहुँच गया, एकदम पहुँच गया, तीर निशाने पे लगा है, है ना। तीर निशाने पे लगना चाहिए, तो हमारा भी तीर निशाने पे लग रहा है, समझने वाले समझ गए हैं, ठीक है। तो ये वाला तीर यहां पे निशाने पे लगा तो मतलब एकदम क्विकली पहुँच गया है यहां पे, है कि नहीं। तो उसी तरह से फिर से आप फंक्शन पे आप जाओगे, फिर से ऐसे तीर मारोगे तो कितना क्विकली अप्रोच किया है, तो इसको बोलते हैं it has got the fastest rate of convergence, मतलब ये रूट जल्दी से निकाल के दे देगा, ठीक है। तो मेथड्स तो बहुत सारे हैं, लेकिन मेथड वही मस्त है, वही सही है जो क्विकली आपको रिजल्ट्स निकाल करके दे दे।
समझ में आया? ओके, इतना ही समझना था आपको। अब देखिए इक्वेशन ऑफ टेंजेंट आप जानते हो क्या होता है, y minus equation of straight line ही होगा, तो y minus f of x naught equals to f dash x naught into x minus x naught. Okay, so इसमें आप जब y is equal to zero put करते हो ना, तो आपको तो वही पुट करना है ना रूट निकालने के लिए, तो y के जगह आप जीरो आप पुट करोगे तो आपको क्या मिलेगा, zero minus f of x naught equal to f dash x naught into x one minus x naught मिला। अब यहां से आप इस इक्वेशन को अरेंज करोगे तो एक्स वन है आपका अपडेटेड वैल्यू, तो यहां से आप एक्स वन निकाल सकते हो, x one is equal to x naught minus f of x naught by f dash x naught. बस खेल खत्म। ये बन गया है आपका डायरेक्ट इंपॉर्टेंट जनरल फॉर्मूला, किसका, Newton Raphson मेथड का। I hope ये फॉर्मूला कैसे आया वो आपने डेराइव कर लिया, कर लिया डेराइव। ओके, फिर से देख लीजिए एक बार। ये आपका कुछ इक्वेशन था, मतलब सॉरी एक फंक्शन था, आप क्या करोगे, draw a tangent at a point, कहीं पे भी आप टेंजेंट बना सकते हो। आप बोलोगे सर आपने जो यहां पे ड्रॉ किया है क्या मैं यहां पे ड्रॉ नहीं कर सकता हूं? अरे हां बिल्कुल कर सकते हो, करो। विनोद यहीं पे ड्रॉ करेगा, यहीं पे ड्रॉ करेगा विनोद। तो जैसे यहां पे ड्रॉ किया ना तो फिर क्या हुआ, विनोद को ये वाला पॉइंट मिलेगा। तो जैसे ये वाला पॉइंट मिला ना तो फिर यहां पे ड्रॉ करेगा, फिर से विनोद ऊपर जाएगा और यहां पे ये वाला पॉइंट ड्रॉ करेगा, फिर से ऐसे जाएगा, फिर ऐसे जाएगा, ऐसे ही होता है। लेकिन आप तो विनोद नहीं हो, आप तो नॉर्मल इंसान हो, है ना, लॉजिक सोचने वाले। तो जो लॉजिक सोचते हैं उनको पता है कि हम तो डायरेक्ट अरे यहीं मारेंगे ना टेंजेंट, क्या दिक्कत है, यहां से जैसे ही मारा इधर लिया और उसके बाद फिर यहां से मारा, डायरेक्ट आंसर मेरा, खेल खत्म। ओके चलिए ठीक है, फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, पता है। Let's take an equation. आप इक्वेशन देखिए, अब इसको थोड़ा सा आप देखिए, सब कुछ कैलकुलेशन किया हुआ है आपके स्क्रीन पे, कंप्यूटर महाशय, इक्वेशन आपकी स्क्रीन पे। टना टना। F of x is equal to x cube minus three x minus five is equal to zero, ये एक इक्वेशन है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो हम ये पता करेंगे कि मेरा जो रूट्स है वो किसके और किसके बीच में लाई करेगा। तो हमको पता है कि एफ ऑफ जीरो डाल रहे हैं तो माइनस फाइव आ रहा है, एफ ऑफ वन डाल रहे हैं तो माइनस सेवन आ रहा है, एफ ऑफ टू डाल रहे हैं तो माइनस थ्री आ रहा है, एफ ऑफ थ्री डाल रहे हैं तो सिक्सटीन आ रहा है। कितना मेथड सीखा अभी? तीन मेथड सीखे, बाइसेक्शन सीखे, रेगुलर फाल्सी सीखे, Newton Raphson मेथड सीखे। सब में सबसे पहले क्या कर रहे हैं, पहले आप रेंज पता कर रहे हैं कि इंटरवल्स में मतलब आपका वैल्यू है ऑल्टरनेट जब तक नहीं आता प्लस और माइनस तब तक आप बोल नहीं सकते कि उसके रूट्स उसके बीच में होंगे। तो यहां जैसे f of two minus three आया, एफ ऑफ थ्री सिक्सटीन आया, तो कॉमन सेंस से आप बोल सकते हो कि अरे मेरा रूट जो है ना वो दो और तीन के बीच में ही होगा, मतलब मेरा जो आंसर आने वाला है ना टू पॉइंट समथिंग समथिंग आने वाला है। इतना तो आपको इसी स्टेप से पता चल जाना चाहिए। अब टू पॉइंट क्या है उसी को आप जानने के लिए आप यहां पे और आगे बढ़ते हो। तो we have to take the value of f of x nearest to zero. तो मैंने क्या किया, ये देखो फिर से कॉल करते हैं। मैंने कितनी बार मना किया है अपने स्टूडेंट्स को, प्लीज़ कॉल ना किया करें, व्हाट्सअप में बात करें। और जो व्हाट्सअप चलाता है उसको भी हमें मैंने बाहर भेज दिया हुआ है लेक्चर रिकॉर्ड करने के लिए। मतलब मैं लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो सब रूम से बाहर जा रहे हैं, तो प्लीज़ कृपया करके कॉल ना किया करें, व्हाट्सअप पे आप कॉन्टैक्ट रखें, ओके। और पर्सनल नंबर मैं SHARE नहीं करता क्योंकि वरना कॉल करके डिस्टर्ब करते रहेंगे, ऑफिशियल नंबर सही है, ठीक है। So we have to take the value of f of x nearest to 0, x naught is equal to 2, for which f of x naught is equal to minus 3. तो f dash x निकाल लीजिए, जब इसका आप डेरिवेटिव निकालेंगे तो मिलेगा क्या, three x square minus three, ठीक है। उसी तरह से x naught is equal to 2 है ना, तो f of f dash x naught क्या निकलेगा, ये निकलेगा आपका 9 निकलेगा। तो यहां से आप एक्स वन निकाल लोगे, फॉर्मूला में डायरेक्ट पुट करो। फॉर्मूला क्या था, अरे देखो देखो ये फॉर्मूला याद रहना चाहिए, x n plus one is equal to x n minus f of x n by f dash, uh, x n, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या था, x n plus one is equal to x n minus f of x n by f dash x n. ये फॉर्मूला दिमाग में घुसा के रखो। जैसे मान लो हमको एक्स वन निकालना है तो हम निकालेंगे x zero minus f of x zero by f dash x zero. अगर मुझे नेक्स्ट निकालना है तो हम लिखेंगे क्या, नेक्स्ट लिखेंगे हम x two is equal to x one minus f of x one by f dash x one and so on and so on. इस तरह से हम कंटिन्यू करते रहेंगे। वही चीज है यहाँ पे किया हुआ है, देखो ध्यान से, ये किया, ओके इसको मैं मिटा देता हूं, करो थोड़ा सा खुद का भी भेजा लगाओ, दिमाग खुलेगा। F dash x is equal to three x square minus three, repeating the same steps for x one, same चीज आप करोगे ना तो आपको एक्स टू मिल जाएगा टू पॉइंट दो दशमलव दो आठ शून्य पाँच, एक्स थ्री आएगा two point two seven nine zero, x four आएगा two point two seven nine zero, और ये रहा आपका आंसर। क्योंकि आपको दिख रहा है कि आंसर्स आपके रिपीट हो रहे हैं तो जाहिर सी बात है आप कितना भी करो वही आने वाला है। तो आपका यह हो गया आंसर, सिंपल सा चीज। अब देखिए आपका क्वेश्चन है 2013 में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछा था, Develop an algorithm for Newton's Raphson method to solve f of x is equal to 0, starting with initial iterate x naught, n be the number of iterations allowed, epsilon be the prescribed relative error and delta be the prescribed lower bound for f dash x. ठीक है, ये आपको क्वेश्चन दिखा, इसका सॉल्यूशन देख लो पहले। मैं तो ये बोलूंगा कि इसको आप याद कर लीजिए, समझने का तो आप समझोगे, मैं समझाऊंगा भी, लेकिन आप इसको, अ, याद रखो, लर्न it.
Learn it by heart, और हार्ट में तीर छाप देना एग्जाम में जाकर के, चाहे समझ में आया ना आया, इसको जाकर के खा लेना और जाकर उगल देना जाकर के एग्जाम में। अगर ये Newton Raphson का एल्गोरिदम आएगा तो आएगा, मतलब पूछे चांसेस तो है, पूछेगा ही, उसके पास तो और कुछ है ही नहीं, और इतना तो समय <laughs> इधर उधर जा रहे हैं, तो आप, अ, क्या बोलते हैं इसको, कोई भी एग्जाम हो यार, यूपीएससी हो, स्टेट पीसीएस हो, यूनिवर्सिटी हो, फेवरेट क्वेश्चन है ये, तो इसको रटने में ही फायदा है, ठीक है। और हालाँकि आप इसको समझ सकते हो, इसका जो प्रोसेस एल्गोरिदम है, स्टार्ट करेंगे, read x naught, epsilon, delta, N, ये सब चीज आपको तब समझ में आएगा जब प्रोग्रामिंग आने। अरे पाइथन पता नहीं, सी प्रोग्रामिंग पता नहीं, बेसिक्स पता नहीं, तो कैसे बता पाओगे, घंटा समझ में आएगा। इसीलिए जब खत्म करने दीजिए मुझे कंप्यूटर प्रोग्रामिंग, प्रोग्रामिंग बेसिक्स, तब ये यूँ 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 बनेगा ये सब, ठीक है। तो फिलहाल के लिए आप इसको नोट करिए, खा जाइए, पी जाइए, पचा जाइए, जो करना है करिए, यही चिपका दीजिए। कोई भी क्वेश्चन आएगा ना Newton Raphson का एल्गोरिदम में, सबसे पहले ये चिपका देना। साथ ही साथ ये चीज ध्यान दे देना कि ये क्या है, एक्स नॉट है, एफ डैश एक्स है और एफ ऑफ एक्स, ये सब जो सिंबल यूज किए ना वही सिंबल यहाँ पे बस चेंज होंगे, ज्यादा नहीं। जैसे मान लो आपको इनिशियल इटरेट बोल दिया, ए बोल दिया या एक्स, एक्स वन बोल दिया, तब एक्स नॉट के जगह एक्स वन पुट करोगे ना, एन के जगह सपोज मान लो पाई दे दिया या फाई दे दिया या साई दे दिया, तो उसी हिसाब से अपना सिंबल वगैरह चेंज करते रहना। बेसिक यही है, ठीक है, जिस्ट यही है। ये जो चीज है, आप देखो एल्गोरिदम ऑफ फ्लो चार्ट बनाने के लिए ये चार्ट इंपॉर्टेंट है। जैसे ये वाला सिंबल है ना, कैप्सूल वाला सिंबल, ये रिप्रेजेंट करता है आपका क्या, स्टार्ट और एंड। क्या है, स्टार्ट और एंड। इससे आप स्टार्ट करते हो कोई भी चीज को या एल्गोरिदम को या प्रोग्राम को, या फिर उसको आप एंड करते हो। इसका क्या फंक्शन है ना, ओवल रिप्रेजेंट्स अ स्टार्ट और एंड पॉइंट, मतलब कोई भी आपका फ्लो चार्ट है वो इसी पॉइंट से आपका स्टार्ट होता है, ठीक है। एरोज जो है वो क्या बताता है, a line is a connector that shows relationship between the representative shapes. ये क्या है, कनेक्शन दिखाता है, ठीक है। और ये जो आपका पैरेललोग्राम है ये क्या रिप्रेजेंट करता है, ये इनपुट और आउटपुट रिप्रेजेंट करता है। सो पैरेललोग्राम रिप्रेजेंट्स इनपुट और आउटपुट, और जो रेक्टेंगल है वो प्रोसेस बताता है। सो एक रेक्टेंगल रिप्रेजेंट्स द प्रोसेस। और ये जो आपका डायगोनल टाइप का रोम्बस टाइप का है, इस तरह से ये डायमंड टाइप का, ये आपको बताता है डिसीजन। सो ये डायमंड इंडिकेट्स अ डिसीजन, ठीक है। नोट करो, स्नैपशॉट लेने का जरूरत नहीं है, कॉपी में होना चाहिए, अच्छे से डायग्राम बनना चाहिए। So write an algorithm in the form of a flow chart for Newton's Raphson method and describe the cases of failure. तो ये रहा आपका एल्गोरिदम, ठीक है। ये सिंबल समझ में आया। तो पहले क्या करेंगे हम लोग, ओवल में स्टार्ट किए, फिर फंक्शन को डिफाइन करेंगे, फिर एफ जिसका डेरिवेटिव का जो फंक्शन है वो भी तो एक फंक्शन ही है, उसी को भी डिफाइन करेंगे, फिर रीड कराएँगे। तो ये सब पैरेललोग्राम में क्या डाल रहे हैं, पैरेललोग्राम में हम लोग इनपुट डालते हैं, तो ये सारे तो इनपुट ही है ना।
ठीक है। और उसके बाद फिर प्रोसेस कैरी फॉरवर्ड होगा, तो जो आपका प्रोसेस कैरी फॉरवर्ड होता है वो किस में होता है, वो आपका रेक्टेंगल में होता है। तो आपको पता है कि प्रोसेस में आपको तो ये कैलकुलेट कराना है, x one is equal to x naught minus f of x by f dash x and t is equal to x one minus x naught. मैं सर डिफरेंस को मान लिया, ठीक है। अब यहाँ क्या किया हुआ है, ये जो आपका, अ, डायमंड टाइप का है, इसमें क्या है, ये डिसीजन बताता है, मतलब कोई कंडीशन शो करने के लिए। अगर टी जो है वो ग्रेटर देन एप्सिलॉन है, तब यस अगर है तब ये किधर जाएगा, इधर जाकर के फिर से कंप्यूट करेगा, ये सब ये फिर से जाके कंप्यूट करेगा। अगर टी जो है एप्सिलॉन से कम है या फिर लेस देन है, तब नो जा करके प्रिंट कराएगा एक्स वन को और जाएगा स्टॉप। मैं बता दे रहा हूं ये सब आप सिंपल है, लेकिन इससे भी ज्यादा सिंपल आपको तब लगेगा जब आप प्रोग्रामिंग और कंप्यूटर के आप बेसिक्स को आप समझोगे, ठीक है, वरना ये चीज आपको समझ में नहीं आएगा। हालांकि मैंने आपको सॉल्यूशन बता दिया है तो आप इसको देख भी सकते हो। <coughs> सॉरी, ये रहा आपके लिए डू इट योरसेल्फ, ये आप अपने से करिएगा। So apply Newton's Raphson method to find the real root of transcendental equation. इसका आपको रियल रूट निकालना है, correct up to 4 decimal places. And, uh, thank you so much. और आपको ये बताना है कि ये कौन सा लैंग्वेज है, कमेंट सेक्शन में आप पुट करिए। So what is this language and tell me and how do you pronounce it, ठीक है। चलिए, थोड़ा बहुत एक, अ, होता ना कि समाज में ऐसा कुछ करना चाहिए जो मिसिंग है, तो मेरी यही कोशिश है कि इतने निगेटिविटी फैले एनवायरनमेंट में, इतना जब लोग लड़ रहे हैं कल्चर को लेकर के, अपने, अ, होता ना कि अपने धरोहर को इस तरह से करते डिस्ट्रीब्यूट, हम बड़े हैं तो हम बड़े हैं, लोगों ने भगवान को बांट दिया, लोगों ने पेड़ पक्षी पौधे हर चीज़ को बांट दिया, हवा बांट दिया, क्या नहीं कुछ बांट दिया। तो थोड़ा सा एक कि मेरे से जितने भी आप लोग विद्यार्थी हों तो ऐसी घृणित कार्य इन चोमू लोगों के तरह आप ना करें, आप अपना विवेक इस्तेमाल करें और यूनिटी बना करके रखें, उसी में इंडिया की भलाई है और इंडिया की खूबसूरती है। तो एक छोटा सा मैसेज लेक्चर में थोड़ा थोड़ा सा, ताकि आप यूनिटी को बना के, क्योंकि हमारे बहुत सारे राज्य हैं, है ना, मतलब हर, हर लगभग हर राज्य से विद्यार्थी हैं, तो सब पे ध्यान देना हमारा ज़रूरी है। मैं हिंदी बोल रहा हूँ, do, uh, though I am speaking only in Hindi currently for this course because this is totally dedicated to Hindi medium students, that doesn't mean that I am totally neglecting the, uh, South Indian students or non-Hindi speaking students. Please don't take me otherwise. Uh, as I promised, in the new year I'll be making new courses in English as well, and I am learning new languages. मैं सीख रहा हूँ Bengali, Odia, Tamil, Telugu. I'm learning. So as soon as I, uh, get acquainted with all those languages, I will start preparing, uh, the courses in all those multiple languages. समझ में आई बात? ओके, बुझते पारছিস? ओके, मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बाय।